अ, उस पर आपकी राय?
जी।
और ये जो बात मैं कह रहा हूँ एक ब्यूटी को, रंग को इसमें ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है, इस पर आपकी राय?
हाँ। हाँ।
क्या आपके साथ कभी ऐसा कोई भेदभाव वाली बातचीत हुई है किसी सेट पर?
अ, सेट पे तो नहीं हुई कि ये कैसा है देखने में, इस टाइप का तो नहीं हुआ। बट मेरे फोटोग्राफ बहुत सुंदर सुंदर आते हैं। अभी भी फोटो खिंचवाता हूँ तो बहुत सुंदर लगता हूँ, सामने में ऐसा अच्छा नहीं हूँ, सुंदर दिखने लगता हूँ।
हुँ। हुँ।
तो मैं उन दिनों शुरू शुरू की बात है, मैं टेलीविजन में काम, जहाँ काम मिल गया कर लेता था, वो वाला था। वो तो ऐसा कुछ था नहीं कि अपनी चॉइस कुछ है कि भाई फोटो दिया, ऑडिशन दिया, जहाँ हो गया वहां काम करना है।
हुँ।
तो आ, मैं एक जगह फोटोग्राफ्स वगैरह कुछ दे के आया था और मैं जुहू में स्टूडियो हुआ करता था 99, सारे एक्टर मेरे जितने जानने वाले थे सब लोग वहीं खिंचवाते थे फोटो।
हुँ। हुँ।
उस उस समय शायद वो पाँच सौ रुपये लेते थे और चार पांच फोटो देते थे और बड़ा ही वो मजेदार फोटो होता था। तो मैं भी जाके वहीं के करवा लिया।
हुँ।
तो उन्होंने कुछ चेन when ऐसा दिया, ऐसा कुछ करा करके वही एक्सप्रेशन भी बता दिए, वही लुक भी बता दिए। वहाँ कुछ कपड़े भी रखे रहते थे जो वो लोग दे देते थे पहनने के लिए। तो मैं भी चार पांच फोटो खिंचवा लिया और दे के आ गया था। तो मुझे बुलाया गया एक जगह से आ, मिलने के लिए। तो नॉर्मली मुझे तो ऑडिशन के लिए बुलाए थे, बुलाते थे लोग। तो मुझ मैं गया मिलने वहाँ, चार पांच लोग कमरे में अंदर बैठे थे। एक, एक क्रिएटिव हेड थी उस शो की, प्रोड्यूसर थे, चार पांच लोग बैठे थे। जब मैं कमरे में एंटर हुआ तो सबका जो जो लुक था ना वो अजीब ही, सब एक दूसरे को देख रहे हैं, कोई कुछ बोल नहीं रहा है। पांच छह सेकंड बाद एक जन ने बोला, सुशील जी, ओ आइए बैठ जाइए। तो वो वो जो था ना वो मैं समझ आ, समझ में मुझे आ गया था कि अच्छा ये लोग फोटो देख करके लगता है कि मुझे हीरो हीरो हटा होता है ना कि देखने में ऐसा होगा वैसा होगा वो वाला। मैं बैठा और आ, फिर उन लोगों ने बताया मुझे कि देखिए आपका फोटो देख करके जो मैम ने बुलाया था तो जिस टाइप का हम ढूंढ रहे हैं, मैं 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 बोला कि नहीं नहीं मैं समझ गया, मैं समझ गया, कोई बात नहीं है, मैं तो ऐसे ही हूँ, आप देख लीजिए आप लोगों को जो नहीं सुशील जी ठीक है आपको हम बताएंगे। और मैं मुझे लौटा दिया गया। तो मैं समझ गया कि इनको जो चाहिए वो मैं नहीं हूँ, लेकिन वो कोई बुरा मानने वाले ऐसा नहीं था। यस, ये तो होता था कि भाई कहीं ना कहीं कभी कभी ऐसा होता था पेन कि थोड़ा मुझे जांच लो यार, एक ऑडिशन ही ले लो, कुछ टेस्ट ही कर लो, किसी काम का तो होऊंगा, है ना। तो वो कभी कभार लगता था, लेकिन चूंकि आपने पूछा कि साधारण कद काठी है, साधारण हमारे जैसे दिखने वाले लोगों के लिए मैं एक चीज कहूंगा हमेशा कि वो कहीं ना कहीं मैं भी उसका मारा हुआ रहा हूँ। मैं एकदम ईमानदारी से आपको बोलता हूँ, अपनी तैयारी करो जरूर, बहुत अच्छी तैयारी कीजिए। और तैयारी करने के लिए कहीं, ये मेरा है, ये मैं कोई नहीं हूँ, कोई ज्ञान गुरु और ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि आ, समझ बहुत जरूरी है। आप जीवन में जो भी काम करें समझ बहुत जरूरी है, और समझ वहीं से आएगा कि आप कितना ज्यादा अपने अंदर रहते हैं। वो समझने में थोड़ा सा टाइम लगता है। मैं I don't know, मैं भी आपको फिलोसफिकल साउंड हो रहा होगा, I don't know कि मैं आपको कन्वे भी कर पा रहा हूँ कि नहीं, बट मुझे लगता है कि सब कुछ अंदर ही है। वो वो जरूरी है, अपना ट्रेनिंग करके आना चाहिए, अपने वो आ जाएगा अंदर से, खुद समझ में आने लगेगा। तो एक फेक कॉन्फिडेंस होता है, वो बोलते हैं ना कि एक फेक कॉन्फिडेंस होता है, एक रियल होता है। तो मुझे लगता है कि जैसे जैसे आप एक्सप्लोर करते जाते हैं, जैसे जैसे जीवन आप इस फील्ड का हो या जीवन के किसी भी पार्ट में, तो धीरे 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 चीजें वो समझ में आने लगती हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि, और अब अब जो है, जब हम टू थाउजेंड सिक्स में मैं आया था, नवाज सर तो पहले आ गए थे, बहुत बहुत सीनियर हैं वो, तो बहुत पहले, तो उन्होंने तो और भी इस सब चीजें देखी होंगी। मैं तो, मेरे जैसे तो कई एक्टर हैं जैसे, तो वो लोग तो हम लोग दो हज़ार छह सात आठ में जो लोग आए, तब तक धीरे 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 सिनेमा चेंज होने लगी थी, क्योंकि तब तक अलग अलग film maker Anurag sir बहुत अच्छा अच्छी अच्छी फिल्में बनाने लगे थे, दिवाकर सर, दिवाकर बनर्जी बनाने लगे थे। तो इस टाइप के सिनेमा जो एक पैरेलल जो बन रही थी, उसमें हमारी गुंजाइश कहीं ना कहीं थी। तो हमारे दिमाग में रहता था कि यहाँ हमारा कुछ नहीं होगा, बट यहाँ हमारा कुछ हो सकता है। तो मुझे लगता है कि आज तो वो भी मिट गया, अभी तो ऑडियंस चेंज हो गई है पूरी तरह से। ये तो मुझे लगता है कि golden era of film making, और मैं कोई भी कहानी के लिए अगर बोलिए तो ये तो बहुत अच्छा टाइम है। मुझे लगता है कि दोनों जरूरी है। अब कोई भी कैरेक्टर तो भाई उसके लुक वो ऐसा होना चाहिए। हम तो मेक बिलीव की काम करते हैं ना, वो कोई जरूरी है कि डॉक्टर हैं तो अब हमें डॉक्टर भी जाकर पढ़ना थोड़ा ही है, बट मुझे मेक बिलीव करना होगा। तो उसके लिए जेस्चर, पोस्चर, कॉस्ट्यूम, ये सब काम आते हैं। उसके सबसे जो ऊपर होता है उस पर ध्यान थोड़ा जाना चाहिए, और जा रहा है अभी सारे मेकर्स का जा रहा है, कोई जरूरी नहीं है। हमारे जैसा आदमी भी डॉक्टर हो सकता है, हमारे जैसा आदमी भी। अभी जैसे मैं, मुझे जब कुंवर सिंह सुभाष जी ने ऑफर किया तो सबसे पहले तो मैं उनसे कुछ नहीं बोला, बट राइटर से मेरी बात हो रही थी, मैं बोला कि सच में देंगे क्या ये रोल मुझे?
क्योंकि जो कुंवर सिंह का ऑरा था वो मुझे लगा कि मुझे तो अभी तक कोई ऐसे सोचे ही नहीं। तो अब सिनेमा बिल्कुल चेंज हो रहा है। मुझे लगता है कि अपनी तैयारी करके आए, जो भी आप चूंकि बोल रहे थे कि आने वाले लोगों के लिए या आप क्या कहना चाहें, मुझे लगता है कि तैयारी जरूरी है और वो तैयारी के लिए बहुत ज़्यादा कुछ जादू करने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि वो पढ़ाई लिखाई, सेल्फ ऑब्जर्वेशन प्ले करना होगा, नाटक वाटक करें हमें तो वो सबका अलग अलग प्रोसेस है, वो वो अंडरस्टैंड करने की सबका प्रोसेस अलग अलग है, वो समझना होगा। और वो सम, मुझे लगता है कि बहुत सारा स्कोप है, अगर टाइम लग लगेगा, टाइम लगेगा, बिल्कुल लगेगा। मैं कहाँ बोल रहा हूँ कि मैं मैं आज थोड़ा कुछ शायद हुआ है तभी लोग मुझे भी फोन कर रहे हैं और बोल भी रहे हैं कि तुम बहुत अच्छा काम किए हो। तो समय लगता है, लेकिन नवाज सर ने भी अपना समय लगाया, लेकिन उनको मिला जो।